नमस्कार दोस्तों, सीएम शिवराज की बड़ी घोषणा, फ्री डाटा के साथ जो है और क्या मिलेगा तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। जो कि जनसेवा मित्र हैं उन सब के लिए क्या क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। कभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाकर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलो दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने 4 अगस्त को भोपाल के लाल परेड ग्राउंड में जनसेवक मित्रों से संवाद किया। उन्होंने जनसेवक मित्रों से कहा कि आप सभी को अंतिम व्यक्ति तक लाभ पहुंचाने की कोशिश करनी है। आप सभी ने अपने जो है अपने काम के लिए नए रिकॉर्ड बनाए हैं। काम के दौरान ज़मीन पर जो चल रहा है उसकी खबर आप मुझे देते रहना। कहीं कोई गड़बड़ी हो रही होगी तो उसे ठीक कर दिया जाएगा। इस दौरान सीएम शिवराज ने जनसेवकों के लिए बड़ी घोषणा भी की है। उन्होंने कहा कि जनसेवकों को आने जाने में किसी भी तरह से कोई परेशानी ना हो, इसके लिए गाड़ियाँ उपलब्ध कराई जाएंगी। एक महीने के लिए दो सौ रुपये का डाटा भी फ्री में जो है उपलब्ध कराया जाएगा। दोस्तों, सीएम शिवराज सिंह चौहान ने छात्र छात्राओं से कहा कि ये योजना मैं अगली सरकार में भी लाऊं चलाऊंगा, बंद नहीं करूंगा। ठीक है, बंद नहीं करूंगा क्योंकि इसकी ज़रूरत हमेशा रहेगी। इसलिए सीएम जनसेवा मित्रों का काम लगातार जारी रहने वाला है ताकि हम ठीक ढंग से जनता और सरकार के बीच पुल बनकर जो है काम कर सके। आप सभी ठीक से काम करो और अपने भविष्य की जिम्मेदारी मामा को सौंप दो। सीएम ने दिग्विजय सरकार पर साधा जो है निशाना। मुख्यमंत्री youth internship for development programme के दौरान सीएम शिवराज सिंह चौहान ने पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह से जो है शासनकाल पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि आप सभी को पता है कि मध्य प्रदेश में सालों पहले सड़कों में गड्ढे ही गड्ढे नज़र आया करते थे। मध्य प्रदेश में गड्ढों में सड़कें हैं, सड़क में गड्ढा है, पता ही नहीं चलता था। तब जो है डिग्गी राजा का राज हुआ करता था। मध्य प्रदेश में बिजली की पहले जो है बहुत समस्या भी थी। आप सबने वो शासन नहीं देखा है। तुलसी भी तो मामा के राज में पैदा हुए हैं, इसलिए तुमने बेसी सड़कें नहीं देखी हैं। जो है बीमारू राज्य था मध्य प्रदेश। सीएम चौहान सीएम चौहान ने जनसेवकों से पूछा, तुम सभी को पता है क्या कि बिजली कितने घंटे आती थी? 24 घंटे में से सिर्फ तीन घंटे एमपी में बिजली मिलती थी। पहले एमपी को बीमारू राज्य कहा करते थे। गर्मी के दिनों में कई बार रात भर सड़कों पर घूमना पड़ता था हवा करते हुए, क्योंकि रात रात भर बिजली नहीं आती थी। पीने का पानी हो या सिंचाई की व्यवस्था हो, मध्य प्रदेश में कोई इंतजाम नहीं था। और इसी सबके चलते मध्य प्रदेश को बीमारू राज्य कहा भी जाता था। तो ये जो है, ये सब बात कही है दोस्तों जनसेवा मित्र की जो है उनसे संवाद करते समय, ठीक है। तो कभी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जितने भी जनसेवक मित्र हैं उन सबको जो है दो सौ रुपये तो मिलने वाले हैं आपको रिचार्ज के लिए। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।